नमस्कार, कोरोना अपडेट में आपका स्वागत है। Jharkhand में कोरोना संक्रमण की रफ्तार लगातार बढ़ रही है। चिकित्सक इसे तीसरी लहर की आहट मान रहे हैं। हालांकि एम्स के निदेशक रणदीप गुलेरिया ने दावा किया है कि अब तक दूसरी लहर खत्म नहीं हुई है। आपको बता दें कि रविवार की रात रांची में कोरोना के नए मामले मिले। इसके साथ ही एक्टिव मरीजों की संख्या का आंकड़ा 102 पर पहुंच गया है, जो कि अगस्त माह में यह रिकॉर्ड है। आपको बता दें, कोरोना की तीसरी लहर को लेकर लगातार सुरक्षा की बात कही जा रही है। यह भी कहा जा रहा है कि तीसरी लहर बच्चों के लिए बेहद घातक साबित हो सकती है। इसके बावजूद Jharkhand में बच्चों को स्कूल खोल दिए गए हैं और स्कूल के एक हफ्ते बाद ही बच्चे कोरोना से संक्रमित होने लगे हैं। जानकारी के लिए आपको बता दें कि मामला मारवाड़ी स्कूल का है, जहां बच्चों के संक्रमित होने के बाद फिलहाल स्कूल को बंद कर दिया गया है। स्कूल के प्राचार्य के अनुसार 100 बच्चों की जांच में 3 बच्चे संक्रमित पाए गए हैं। हालांकि तमाम बच्चों को व्हाट्सएप के जरिए होम आइसोलेशन का निर्देश दिया गया है और स्कूल को बंद कर युद्ध स्तर पर सैनिटाइजेशन का काम 2 दिनों तक चलेगा। बता दें, ऐसे में आप हमें राय अवश्य दें कि क्या आप अपने बच्चों को स्कूल भेजना चाहेंगे या नहीं। साथ ही साथ आपको बता दें कि कोरोना का एक नया वेरिएंट और सामने आया है, जो कि ईटा वेरिएंट के नाम से जाना जा रहा है। यह वेरिएंट पहली बार कर्नाटक में सामने आया है। जानकारी के लिए आपको बता दें, Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या 217 है, जिसमें से 102 सिर्फ रांची में ही एक्टिव हैं। वहीं कुल मौत की संख्या इक्यावन सौ इकतीस है। आपको बता दें, भारत में नए केस की संख्या तैंतीस हज़ार दो सौ अठारह है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ सत्तावन है। पूरे भारत में वैक्सीनेशन की बात करें तो चौवन करोड़ अंठावन लाख सत्तावन हज़ार दो सौ अट्ठासी डोज दिए गए हैं। धन्यवाद।